हेलो फ्रेंज, वेलकम टू आर यूटूब चैनल, वे वीडियो में आपको immigration question क्यां पूछते उसके बारे में बताएंगे ये वीडियो में हम दो part cover करेंगे, एक तो जो student को क्या-क्या question पूछे थे यानि मेरे को क्या-क्या question पूछे थे वो उसके बारे में हम discuss करेंगे और जो dependent आ रहे हैं तो उनको भी के टाइट के question पूछते उसके बारे में हम discuss करेंगे तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो like कर दिजिए, share कर दिजिए और subscribe कर दिजिए मेरी इमिराज की flight थी, मेरी connecting flight दोनों इमिराज की थी मेरी journey थी एमदाबाद से दुबई थी और दुबई में तिन घंडे का होल था और दुबई से न्यूकासल गी थी क्योंकि मेरी टीसाज उनिवर्सेटी है तो नदिक एरपोर्ट है तो मेरी जो पेली flight थी एमदाबाद से दुबई गी तो एमदाबाद गुजराद की एक सीटी है तो वहां से एरपोर्ट से मैंने फर्स फ्लाइट ली थी तो वहां पे मेरेको दोई तीन पूछे थे क्योंकि वहां ज्यादा स्टूड़न नहीं रहते क्योंकि दुबई जाने वाले थे तो वहां पे मेरेको अपना नाम पूछा आप स्टूड़न हो तो येस और आपकी कौनची उनिवर्सिटी है और क्या का पूछे तो यह चार-पांच question मेरेको पूछेते अगर कोई बड़ा airport है दिली का है बोंबे का है तो वहाँ पे मैं भी ज्यादा question पूछ सकते हैं question क्या पूछेंगे वह fix नहीं रहता क्योंकि वह सामने वाले बंदे के उपर वह देखते हैं कि उसको नहीं लगते तो वह ज्यादा question पूछ लेते हैं और mostly वही question पूछेंगे जो आपको university के related है या UK के related कुछ भी है तो अगर आपने अभी तक हमारी वह इंटर्वी question वारी वीडियो नहीं देखिए तो part 1 part 2 दोनों वीडियो देखिए और मैं यह वीडियो के description में भी उनकी लिंक दे दूंगी तो आप वह देख लेजिए तो यह 4-5 question मेरेको पूछे तो अब मैं बता दी हूँ मेरी दूसरी flight दूबड़ी से न्यूकासल की थी तो दूबड़ी airport से तो मेरी connecting Friday तो वहां मेरेको immigration पे जाने के जरूरत नहीं पड़ी दूबड़ी से न्यूकासल एरपोर्ट में जब मैं लेंड हुई तो न्यूकास लेटर दिखाई है और आपका कोर्स कौन सा है और बी आर्पी लेटर दिखाना था बस यह दो ही लेटर दिखाने थे फिर उनको स्टेमर के जाने दिया आप जैनियू स्टुडेंट है तो आपको बिल्कुल गबराने की जरूरत नहीं है क्योंकि आप यहां study के लिए आए को तंग नहीं करते हैं अगहां उनको देख के लगा कि यह जैनियूर नहीं है यहां कोई भी एक भी कोई भी डॉक्यूमेंट दिखाने को बोला और नहीं दिखाया यहां कुछ बताए रहे रहे जिसे तो उनको जादा ज़्यादा पूछ सकते हैं तो अगर चार-पांच फ टाइम पर क्या पूछते हैं उसकी उपड़ी पेंट करता है तो आपको बिल्कुल गवराने की जरूरत नहीं है क्योंकि आप जनियू स्टुडेंट है तो बिल्कुल गवरा यहां नहीं और कॉंफिदेंस से आंसर दीजिए और आहां आपके साथ जो ओरिजनल लोक्यूमे तो चिंदा करने के जरूरत नहीं है आराम से आप आया यूके तो अब हम बता दे हैं कि इसको बताना पड़ता है कि वह डिपेंटन एक्चुली है या नहीं बहुत सार ऐसे होते हैं इल्लेगल वे से यहां पर आते हैं तो इसलिए डिपेंटन को क्यों ज्यादा होता है तो जब मैं अमदाबाद से यूके आया तो मेरी फ्लाइट अमदाबाद से मुंबई और मुंबई से इथरो थी तो मैं इथरो लेंग किया तो मेरा एक्चुली इमिगरेशन था इथरो पे मुंबई में मुझे कोई क्वेशन नहीं नहीं बूचा मेरा से पास्पर देखा नाम बूचा और मुझे जन दिया और स्टेम करके मैं निकल गया मुंबई मेरा एक गंड़े का होल था तो वहां पर भी मेरा एक्चुली क्या था कि अमदाबाद से मुंबई में रोमेस्टिक फ्लाइट में था और मुंबई से मेरा इंट्रेशन फ्लाइट में चेंज करना बूचा थे कम से कम 200-200 लोग वहां पर थे इमिख्रेशन के टाइम पर वह रहां पर रहा होता है कि केसा रह से जब सुद्धर पर आते हों तो मेरे गंड़ा मेरा लाइन में चला गया मेरा नमबर आने तक और वहां पर 6 य6 सात काउंटर थे वहां बाद बान बूलाते थे तो एक गंड़ में वेट किया मेरा नमबर आने तक जैसे मेरा नमबर आया तो मुझे पहले यह पूचा कि आपना पासपर दिखाओ तो फिर मैंने पासपर अपना दिखाया उसके बाद क्रेशनीन चालो किया उन्हें पर नाम पूचा फिर आप यहां पे क्यों आये हो तो उस इसके बाद का पे नहशंता है तो बीमियर अपना पूचा काम करता था मेरे को सकते हैं लेक अग्दा करते तो बीद्नेश के बार में बताईए और उसके है मै उख़ा मेरे समय कोई को से उन्विशो छो बुछा मुझे कों सी इनियो ओपुछा और उसके बाद मेरा की रमार्नाफ के पीशल्ट होग है उनको पर वह고 होने को फिर न शीकल्क वें निए पूछेंगे कि आपको कौन्से कीर्शन पूछेंगे मेरे मेरे काच लगा हुआ था तो नीचे थोड़ी है जिसके आध जाना खुल आ था जिसमें से पास्पर्ट दिया था तो वह क्या बंदा बोल रहे हैं बहुत लोग सुना पड़ता था दो बाद यहां अच्छे से पूछा है तो फिर उसको उसको पूछा-प्या-प्या रिपीट करो तो फिर से उसे रिपीट किया फिर में रहेका उसका अंसर तो इसा कवरणना नहीं है आपको कि अब यहीं सारे क्वेशन थे अगर आपने पहले हो व्यावरा वीटेशन देखांगे तो उसमें सारे क्वेशन आ जाएंगे तो वह देखिए और कमेंट कीजिए कोई क्वेशन रह गया है आपको भी और क्या जनना है ये कमेंट आया था कि इसके ऊपर वीडियो बनाईए तो हमने सुचा चला हमारे को टाइम मिला है आज बहुत दिनों के बाद तो अपने ये वीडियो बनाया है अगर हमारा वीडियो आपको अच्छे लगते है तो लाइक करिए शेर करिए और अपने जो फ्रेंड वागेदा है जो आने वाले है यूक की आने का सोच रहे है तो उनको शेर की जिता उनको भी पता चले कि किसे कैसे प्रिपरेशन करनी है क्यों कि बाले में तो थेल्क्यू फर वाचिंग में तेहें रेक्स व्लोग में